नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड पंचायत चुनाव मई जून तक। त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को लेकर बनी संशय की स्थिति को झारखंड सरकार ने साफ कर दिया है। बता दें, पंचायत चुनाव इसी वर्ष होंगे और चुनाव को लेकर की जाने वाली तमाम तैयारियां मई जून तक पूरी कर ली जाएगी। आजसू सदस्य लंबोदर महतो द्वारा झारखंड विधानसभा में गुरुवार को ध्यानाकर्षण के दौरान उठाए गए सवाल के जवाब में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने सदन को यह भरोसा दिलाया। बता दें, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव पर स्थिति स्पष्ट करते हुए ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि पंचायत चुनाव कराने की तैयारी चल रही है। गुरुवार को राजधानी रांची में सुबह से ही तेज धूप निकली। हालांकि सुबह हल्की हवा के कारण मौसम सुहाना बना हुआ था, लेकिन दिन चढ़ने के साथ गर्मी बढ़ेगी। बता दें, मौसम विभाग के अनुसार राजधानी के अधिकतम और न्यूनतम तापमान में कोई खास बदलाव की संभावना नहीं है। अगले तीन दिनों में रांची के अधिकतम तापमान में चार डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी हो सकती है। इस दौरान रांची का मौसम शुष्क और आसमान साफ रहेगा। झारखंड में पुलिसकर्मी अब करेंगे आठ घंटे की ड्यूटी। झारखंड पुलिसकर्मियों को गुरुवार को बड़ी राहत मिली है। अब झारखंड के पुलिसकर्मी 24 घंटे की जगह 8 घंटे की ड्यूटी करेंगे। वहीं सप्ताह में एक दिन छुट्टी भी मिलेगी। इस संबंध में महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक झारखंड के ऑफिस से राज्य के सभी एसएसपी और एसपी को पत्र भेजा गया है। गुरुवार को झारखंड पुलिस के आरक्षी कोटि के पुलिसकर्मियों को बड़ी राहत दी गई है। बता दें, पुलिस रिफॉर्म्स के लिए गठित मुसहरी कमेटी की रिपोर्ट का हवाला देते हुए आरक्षी कोटि के पुलिसकर्मियों को बड़ी राहत दी गई। बता दें, 24 घंटे की जगह आठ आठ घंटे की ड्यूटी रहेगी। वहीं सप्ताह में एक दिन अवकाश भी मिलेगा। चाईबासा में शहीद हुए तीन जवान को सीएम ने दी श्रद्धांजलि। पश्चिमी सिंहभूम जिले के चाईबासा स्थित टोकलो के लांजी जंगल में नक्सलियों के डायरेक्शनल क्लेमोर से हमला करने के मामले में तीन जवान शहीद हुए। वहीं तीन जवान घायल हो गए हैं। बता दें, घायलों को हवाई मार्ग से रांची लाया गया। वहीं शहीद हुए तीन जवान का पार्थिव शरीर रांची के झारखंड जगुआर हेडक्वार्टर लाया गया। इस दौरान शहीद हुए जवानों को cm hemant Soren ने श्रद्धा सुमन अर्पित किए। बता दें, गुरुवार को चाईबासा के टोकलो स्थित लांजी जंगल में नक्सलियों के डायरेक्शनल क्लेमोर की चपेट में कॉम्बिंग ऑपरेशन में शामिल एसटीएफ और सीआरपीएफ एक बटालियन के जवान आ गए। गैर सरकारी अल्पसंख्यक विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति में टेट अनिवार्य नहीं। राज्य के गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षक नियुक्ति के लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा पास करना अनिवार्य नहीं होगा। इन स्कूलों में आरक्षण का प्रावधान कभी भी लागू नहीं रहा है, जबकि सहायता प्राप्त प्रारंभिक विद्यालयों में आरक्षण के प्रावधान लागू रहेंगे। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने इसके लिए संकल्प जारी किया है।
छात्रवृत्ति बढ़ाने पर फैसला कोर्ट के आदेश के अनुसार होगा मुख्यमंत्री। विधानसभा में मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा है कि सरकार एससी, एसटी और ओबीसी छात्रों को दी जा रही छात्रवृत्ति बढ़ाने पर कोर्ट के निर्णय के अनुसार फैसला करेगी। उन्होंने यह बात मांडर विधायक बंधु तिर्की की ओर से अल्पसूचित प्रश्न के माध्यम से एससी, एसटी और ओबीसी छात्रों को छात्रवृत्ति का मुद्दा उठाने पर कहा। बता दें, बंधु तिर्की ने सवाल किया कि केंद्र सरकार ने अनुसूचित जनजाति कल्याण मंत्रालय की ओर से गरीबी मेधावी अनुसूचित जनजाति के विद्यार्थियों के लिए पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति की व्यवस्था की है। झारखंड में शिक्षा को दुरुस्त करने के लिए स्मार्ट क्लास की व्यवस्था। सरकार ने शिक्षकों की क्षमता विकसित करने के लिए जीसीईआरटी व डायट को सुदृढ़ करने का निर्णय लिया है। वहीं राज्य की प्रत्येक पंचायत को जीरो ड्रॉप आउट पंचायत घोषित करने के लिए काम किया जाएगा। बता दें, वर्तमान में इक्यासी प्रतिशत साक्षरता दर को शत प्रतिशत करने के लिए पढ़ना लिखना अभियान शुरू किया जाएगा। स्कूलों से बाहर रह गए बच्चों की पढ़ाई व स्कूल में ठहराव के लिए सरकार रणनीति बनाएगी। वहीं पारा शिक्षकों की समस्या का समाधान व नियमित भुगतान सुनिश्चित करने के लिए सरकार कृत संकल्पित है। स्कूलों में मध्याह्न भोजन बनाने वाली रसोईया सह सहायिका के मानदेय में मासिक पाँच सौ रुपये की वृद्धि की जाएगी। वहीं सरकार ने आदर्श विद्यालय योजना शुरू की है, जिसमें अठारह दशमलव आठ छः करोड़ की लागत से राज्य के चौवालीस सौ छियानवे विद्यालयों में उत्कृष्ट विद्यालय सहित चार हज़ार इक्यानवे पंचायत स्तरीय विद्यालयों को आदर्श विद्यालय के रूप में विकसित किया जाएगा। शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट के बारे में सरकार का बड़ा फैसला। राज्य में शिक्षक पात्रता परीक्षा टेट राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद एनसीटीई की नई गाइडलाइन मिलने के बाद ही होगी। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग यह गाइडलाइन मिलने के बाद उसके अनुसार नियमावली में संशोधन कर शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करेगा। दुबई में बंधक बने झारखंड के दो युवकों को मुक्त कराएगी सरकार। नौकरी दिलाने के नाम पर ठगी कर दुबई ले जाने वाले दोनों युवकों को वापस लाने के प्रयास में राज्य सरकार जुट गई है। बता दें, cm hemant Soren ने कहा कि दुबई में फंसे इन युवकों को मुक्त कराने के लिए सरकार त्वरित कदम उठाएगी। साथ ही इसके लिए विदेश मंत्रालय से भी संपर्क किया जाएगा। उक्त बातें उन्होंने पूर्व मंत्री गीता श्री उरांव से मुलाकात के दौरान कही। बता दें कि गुमला जिले के घाघरा प्रखंड के दो युवकों को दुबई में बंधक बनाकर रखा गया है, जिसे मुक्त कराने को लेकर पूर्व मंत्री ने सीएम से मुलाकात की। झारखंड में इकसठ नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से इकतीस, पूर्वी सिंहभूम सोलह, धनबाद दो, बोकारो एक, पश्चिमी सिंहभूम एक, रामगढ़ चार, हजारीबाग एक, देवघर दो, गुमला एक, साहिबगंज एक, चतरा से एक मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार इक्यानवे है, वहीं एक्टिव केस की संख्या चार सौ छियासी है। भारत में सोलह हज़ार आठ सौ चौबीस नए संक्रमित मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख संतावन हज़ार पाँच सौ चौरासी है। वहीं भारत में एक्टिव केस की संख्या एक लाख तिहत्तर हज़ार तीन सौ चौंसठ है।
झारखंड में नई उद्योग नीति होगी लागू, स्थानीय को रोजगार, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren 6 मार्च को दिल्ली जाएंगे, वहां उद्यमियों से मुलाकात कर उनकी राय लेंगे। इसके बाद ही झारखंड की उद्योग नीति की घोषणा की जाएगी। आपको बता दें कि दिल्ली में झारखंड की नई औद्योगिक नीति पर स्टेक होल्डर्स मीट का आयोजन किया गया है। इसमें सीएम शामिल होंगे। झारखंड में वर्तमान में उद्योग नीति 2016 लागू है। इस नीति का कार्यकाल 31 मार्च 2021 को समाप्त हो रहा है। अब सरकार नई उद्योग नीति लाएगी। गुमला में डायन बिसाही के पांच लोगों की हत्या मामले में हाई कोर्ट ने मांगा जवाब। झारखंड के गुमला जिले में डायन बिसाही को लेकर एक ही परिवार के पांच लोगों की हत्या मामले में झारखंड हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान लिया है और इसे जनहित याचिका में तब्दील कर दिया है। अदालत ने इस मामले में सरकार से जवाब मांगा है। आपको बता दें कि झारखंड के गुमला जिले के कामडारा थाना के आमाटोली पहाड़ गांव में पिछले दिनों एक ही परिवार के पांच सदस्यों की हत्या जादू टोना को लेकर की गई थी। झारखंड में सेना भर्ती के लिए खूंटी पुलिस नक्सल प्रभावित क्षेत्र के युवाओं को दे रही विशेष ट्रेनिंग। 10 मार्च से रांची के मोराबादी मैदान में आयोजित होने वाली सेना भर्ती रैली में शामिल होने वाले अभ्यर्थियों को खूंटी जिला पुलिस अपनी ओर से विशेष प्रशिक्षण दे रही है। बता दें, खूंटी के बेला हाथी स्थित पुलिस लाइन में सेना में जाने के इच्छुक जवान को सामान्य जानकारी दी जा रही है ताकि सेना भर्ती में चयनित होने में उन्हें आसानी हो। बीजेपी विधायकों के भगवा वस्त्र से आदिवासी नाराज। भाजपा विधायकों का भगवा वस्त्र पहनकर विधानसभा जाने का झारखंड आदिवासी विकास समिति ने निंदा किया है। बता दें, चुटिया के इंदिरा चौक स्थित केंद्रीय कार्यालय में कार्य समिति की बैठक में सदस्यों ने इसे झारखंडी संस्कृति पर आक्रमण करार दिया है। अध्यक्ष प्रभाकर नाग ने कहा कि जनजातीय समुदाय के विभिन्न ऐतिहासिक धरोहर पर आदिवासी विरोधी संगठनों द्वारा धार्मिक सांस्कृतिक आक्रमण किया जा रहा है। ग्यारह से इक्कीस मार्च तक हरमू मैदान में लगेगा क्राफ्ट मेला। कला और संस्कृति के जरिए आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देने की दिशा में एक और मजबूत पहल हो रही है। बता दें, आगामी 11 मार्च से 21 मार्च तक रांची के हरमू चौक स्थित हरमू मैदान में क्राफ्ट ऑफ इंडिया मेला का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, क्राफ्ट इंडिया एग्जीबिशन शो के बैनर तले आयोजित हो रहे इस कार्यक्रम में देश भर के हस्तकला विशेषज्ञ शिरकत करने वाले हैं। देश के अलग अलग राज्यों की हस्तकला एक साथ उपलब्ध होगी। धन्यवाद।